नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आप लोगों ने बहुत सारा चना मसाला खाए होंगे, लेकिन आज हमने लाए हैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से। आज हम बनाएंगे केरला स्टाइल चना मसाला। आए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी जानने के लिए, और घंटी ज़रूर दबाइए। एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।
आप देख रहे हैं हमने यहाँ पर एक कटा हुआ प्याज, कुछ टुकड़े अदरक, दो लाल मिर्ची और कुछ लहसुन लिए हैं और एक कटा हुआ टमाटर लिए हैं। हमने यहाँ पर बॉईल किया हुआ आलू और एक कटोरा kala chana लिए हैं। हमें ये सब चीज़ चाहिए केरला स्टाइल चना मसाला बनाने के लिए। आप देख रहे हैं हमने यहाँ पर एक कटोरा कोकोनट मिल्क लिए हैं और ये हमारा ब्लेंड किया हुआ मसाला। हमने कढ़ाई में एक टेबलस्पून ऑयल लेते हैं, उसमें दो लौंग और एक, एक तेज़पत्ता लेते हैं। अब इसमें मसाला को डालते हैं। इसमें वन टेबलस्पून नमक, वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर। अब इसको डालते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़ी देर तक फ्राई करते हैं। देखिए दोस्तों हमारा पानी सूख गया है। अब इसमें वन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर डालते हैं। अब इसमें वन टेबलस्पून गरम मसाला डालते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब फ्राई करते हैं। देखिए हमारा मसाला बन गया है। अब इसमें थोड़ा पानी देकर फिर से फ्राई करेंगे, अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से बन चुका है। कलर कितना डिफरेंट आ रहा है। अब इसमें टमाटर को डालेंगे। अब इसको फ्राई करेंगे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से बन चुका है। अब इसमें चना को डालेंगे। हमने यहाँ पर चना को डाल दिए है। अब इसको मसाला में चना को अच्छे से मिक्स करना है हमें यहाँ पर, और इन दोनों को फ्राई करना है ताकि चना में मसाला का फ्लेवर आ जाए। देखिए हमारा चना मसाला बन चुका है। हमने यहाँ पर आलू को डाल रहे हैं। आप चाहे तो आलू को स्किप कर सकते हैं। अब हमें चना और आलू को अच्छे से हमें फ्राई करना है। देखिए हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसमें कोकोनट मिल्क को डालते हैं। कोकोनट मिल्क में इसको अच्छे से मिक्स करके अब इसको पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए हमारा केरला स्टाइल चना मसाला बन गया है।
हमारा कोकोनट जो पानी था वो भी सूख गया है। आप इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा healthy chana masala in Kerala style ready है। आप इसी तरह बनाइए और टेस्ट कीजिए। और नए नए रेसिपी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और छोटी बड़ी अपडेट के लिए के लिए घंटी ज़रूर दबाइए।
Thank you for watching. Thank you for watching. नमस्ते।